नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। उत्तर प्रदेश में अगले महीने विधानसभा के चुनाव होने हैं और जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे उत्तर प्रदेश में होने वाला विधानसभा चुनाव और भी ज्यादा दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। जहां एक तरफ samajwadi party के अध्यक्ष akhilesh yadav ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि वो इस बार पहली बार विधानसभा के चुनावी मैदान में उतरेंगे और मैनपुरी के करहल से चुनाव लड़ेंगे, तो अब दूसरी तरफ भाजपा भी उन्हें चुनौती देने से पीछे हटती हुई नहीं नजर आ रही है। भाजपा के तरफ से यह ऐलान किया जा सकता है कि mulayam singh yadv के परिवार की सबसे छोटी बहू जो बीते दिनों भाजपा में शामिल हुई, यानी कि aparna yadav akhilesh yadav के टक्कर में मैनपुरी के करहल से विधानसभा का चुनाव लड़ सकती है। हालांकि भाजपा की तरफ से अब इस पूरे मुद्दे पर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव और भी ज्यादा मजेदार होता जा रहा है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और samajwadi party के अध्यक्ष akhilesh yadav ने मैनपुरी की करहल सीट से पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए नामांकन दाखिल कराने वाले हैं। बीजेपी ने भी उन्हें कड़ी चुनौती देने का मन बना लिया है और इस सीट से अखिलेश के खिलाफ कोई और नहीं बल्कि सपा छोड़कर बीजेपी में शामिल हुई भाई की पत्नी Aparna yadav ही मैदान में उतर सकती है। बीजेपी ने मैनपुरी की करहल सीट से अभी तक अखिलेश के खिलाफ किसी प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया है। कांग्रेस ने ज्ञानवती यादव जबकि बीएसपी ने कुलदीप नारायण को उम्मीदवार बनाया है। मैनपुरी और आसपास के इलाकों में चर्चा इस बात की भी है कि बीजेपी mulayam singh yadv की बहू Aparna को अखिलेश के खिलाफ टिकट दे सकती है। Aparna ने शनिवार को एक टीवी न्यूज चैनल के कार्यक्रम में इस बात के संकेत भी दिए हैं कि वो करहल सीट से चुनाव लड़ सकती है। Aparna ने सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि फिलहाल लखनऊ कैंट सीट पर जनता की सेवा में लगी हूं, लेकिन अगर बीजेपी की तरफ से निर्देश आएगा तो मैनपुरी की करहल सीट से अखिलेश भैया के खिलाफ चुनाव लड़ूंगी। मैं किस सीट से लड़ूंगी या पार्टी तय करेगी। चैनल के कार्यक्रम में aparna yadav ने कहा कि सपा छोड़कर भाजपा में आने से मेरे ससुर mulayam singh yadv नाराज नहीं हैं और उन्होंने मुझे आशीर्वाद भी दिया है। वहीं चाचा शिवपाल यादव पर Aparna ने कहा है कि उन्होंने मुझे हमेशा आगे बढ़ाने का काम किया है, लेकिन आज वो नसीहत दे रहे हैं। अगर खुद ये बातें मानते तो अपनी अलग पार्टी नहीं बनाते। गौरतलब है कि चुनावी मौसम में samajwadi party को सबसे बड़ा झटका तब लगा जब mulayam singh yadv परिवार की बहू aparna yadav ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया।
Aparna ने कहा कि वो राष्ट्रवाद की वजह से और पीएम मोदी से प्रभावित होकर बीजेपी में आई है। उन्होंने यह भी कहा है कि बीजेपी जाति पात की राजनीति नहीं करती है और वो यहां पर मलाई खाने को नहीं आई है। Aparna के साथ ही विपक्षी दलों पर देश को बांटने की कोशिश करने का आरोप भी लगाया गया है। ऐसे में उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर samajwadi party को एक और बड़ा झटका लग सकता है, जहां पर akhilesh yadav ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि वो पहली बार विधानसभा के चुनावी मैदान में उतरेंगे और मैनपुरी के करहल से चुनाव लड़ेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा भी akhilesh yadav को टक्कर देने का मन बना चुकी है और अब mulayam singh yadv की छोटी बहू यानी aparna yadav अपने ही अखिलेश भैया के खिलाफ मैदान में उतरती हुई नजर आ सकती है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अन्य कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए News4Nation में। नमस्कार।